Welcome to current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम khaki series जो kumar gaurav sir की चल रही है उसका यहाँ पर शॉर्ट नोट्स के माध्यम से रिवीजन हम करने वाले हैं। अगर आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आइए आज की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन था, बुद्ध चरित्र जो बुक है ये किसने लिखा है? तो इसको लिखा है अश्वघोष ने। और अश्वघोष यहाँ पर जो है चौथी बौद्ध संगीति जो हुई थी उसके उपाध्यक्ष थे। चौथी बौद्ध संगीति जो है कुंडलवन कश्मीर में आयोजित की गई थी और यहाँ पर जो हेड थे इस बौद्ध संगीति के तो वो थे वासुमित्र। और यहाँ पर जो ये बौद्ध संगीति है ये कनिष्क के काल में हुई थी। जो कनिष्क है कुषाण वंश का शासक है। और यहाँ पर चौथी बौद्ध संगीति में जो बौद्ध धर्म है ये दो भागों में डिवाइड हो गया था, महायान और हीनयान में। कुषाण वंश जो है इसके फाउंडर जो हैं कुजुल कुडफिसस हैं, जिन्होंने तांबे के सिक्के चलाए थे और सोने के सिक्के सर्वाधिक इन्हीं के कार्यकाल में, कुषाणों के कार्यकाल में चलाए गए थे। इनकी दो राजधानी थी, पेशावर और मथुरा। और यहाँ पर कुषाण वंश का फेमस जो शासक है उसका नाम है कनिष्क वन, जिसने यहाँ पर शक संवत को जारी किया था और यहाँ पर 78 ईस्वी में गद्दी पर यह बैठा था। उसी के बाद इसने शक संवत को जारी किया था और इसने शकों को यहाँ पर हराया था। कनिष्क के दरबार में चरक चिकित्सक जो थे, यहाँ पर चरक जो थे ये चिकित्सक हैं, इनके दरबार में थे। इसके अलावा अश्वघोष भी थे और नागार्जुन इनके दरबार में थे। नागार्जुन को भारत का आइंस्टीन कहा जाता है। नेक्स्ट है, और यहाँ पर जो है इन्होंने गांधार और मथुरा शैली, यहाँ पर जो मंदिर निर्माण की शैलियाँ हैं इनका इन्होंने यहाँ पर जो है इनको फेमस किया हुआ है। इनके जो कनिष्क है इनके शासकों ने इसको फेमस किया था। नेक्स्ट है, राष्ट्रकूट वंश के फाउंडर कौन है? तो ये हमारे हो जाएंगे दंती दुर्ग, राष्ट्रकूट वंश के यहाँ पर फाउंडर हैं। और यहाँ जो राष्ट्रकूट वंश है इसके फेमस शासक जो हैं कृष्ण वन हैं। कृष्ण वन ने ही एलोरा के जो कैलाश मंदिर हैं इनका निर्माण करवाया था। हर्षवर्धन के दरबार में बाणभट्ट थे, जिन्होंने कादम्बरी यहाँ पर रचना की है। कादम्बरी की रचना बाणभट्ट के द्वारा की गई है। दूसरा क्वेश्चन है, जो हमारा संसद है ये किस आर्टिकल में दिया गया है? तो संसद जो हमारा ये 79 आर्टिकल में दिया गया है। संसद में क्या क्या शामिल होता है? तो इसमें लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति शामिल होता है। लोकसभा जो है आर्टिकल 81 में दिया गया है और राज्यसभा आर्टिकल 80 में दिया गया है। लोकसभा में जो यहाँ पर है आर्टिकल 330 में एससी के लिए 84 सीटें और एसटी के लिए 47 सीटें यहाँ पर जो है रिजर्व की गई हैं।
और आर्टिकल 331 में एंग्लो इंडियंस की 2 सीटें पहले रिजर्व थी, लेकिन अब इनको समाप्त कर दिया गया है 104वें संविधान संशोधन के द्वारा। सर्वाधिक जो लोकसभा की सीटें हैं वो हमारे उत्तर प्रदेश में हैं। और जो पहली लोकसभा है इसका गठन जो है 13 मई 1952 को किया गया था। अविश्वास प्रस्ताव जो है लोकसभा में सिर्फ लाया जा सकता है और यहाँ पर इसको लाने के लिए 50 जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं इनका समर्थन होना आवश्यक है। कोई भी अगर विधेयक आता है, धन विधेयक आता है, तो पहली बार जो है इसको लोकसभा में ही लाया जाएगा। इसके अलावा कोई भी जो विधेयक है या फिर वो धन विधेयक है या नहीं है, इसको जो है डिसाइड करता है स्पीकर, इसको तय करता है। और भारत के पहले लोकसभा स्पीकर जो थे जीवी मावलंकर थे और वर्तमान में भारत के लोकसभा स्पीकर ओम बिरला जी हैं। नेक्स्ट है जो हमारी नई संसद भवन बनी है, इसको जो है 28 मई 2023 को यहाँ पर जो है वीर सावरकर के बर्थडे पर जो इसको शुरू किया गया था, इसका उद्घाटन किया गया था। और यहाँ पर लोकसभा की 888 सीटें हैं और राज्यसभा की 384 सीटें बनाई गई हैं। जो हमारी राज्यसभा है नए संसद भवन की, वो कमल के फूल के डिज़ाइन पर बेस्ड है, थीम है इसकी। और जो हमारी लोकसभा है यहाँ पर मोर की थीम पर बेस्ड है। नई संसद भवन के वास्तुकार विमल पटेल हैं और इसको बनाया गया था सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन था, अरुंधति राय की फेमस एक बुक है, उसका क्या नाम है? तो अरुंधति राय की फेमस बुक है the God of small things और ये पहली बुकर पुरस्कार पाने वाली पहली ये महिला बनी है भारत की। और इनकी एक और बुक है the ministry of utmost happiness, और एक इनकी बुक है आज़ादी भी इनकी बुक है। सलमान रुश्दी की कुछ फेमस बुक हैं विक्ट्री सिटी, मिडनाइट चिल्ड्रन और क्यूट चोर बुक इनकी बुक है। किसकी? सलमान रुश्दी की। अरविंद अडिगा की बुक बहुत एग्जाम में पूछी जाती है, the white tiger book जो है अरविंद अडिगा की है। खुशवंत सिंह की बुक है ट्रेन टू पाकिस्तान। नेक्स्ट है यहाँ पर 99वां संविधान संशोधन जो आया था वो किसके लिए आया था? तो जो हमारा 99वां संविधान संशोधन था ये NJAC यानी कि राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग बनाने के लिए लाया गया था, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया था। एकमात्र ऐसा यहाँ पर जो संविधान संशोधन बिल है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट किया है वो यही वाला है, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग, क्योंकि इसके तहत जो है यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के जो जज है इनकी नियुक्ति एक कमेटी करने वाली थी, तो ये सुप्रीम कोर्ट को गुजारा नहीं हुआ इससे, तो इन्होंने क्या किया, इसको रिजेक्ट ही कर दिया। वर्तमान में क्या होता है, कोलेजियम सिस्टम चलता है, आप लोग जानते भी होंगे, जिसमें क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट अपने जजों की नियुक्ति स्वयं करता है, किसी का वहाँ पर हस्तक्षेप नहीं होता है, तो इसीलिए इन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया था। अब यहाँ पर अब तक जो है टोटल 106 अमेंडमेंट हो चुके हैं। जो अभी हाल ही में 2023 में नवीनतम जो अमेंडमेंट किया गया है 106वां, वो था नारी शक्ति वंदन अधिनियम। और यहाँ पर जो है ये 128वां बिल था और 128 इसको आप लोग कर लें, 128वां बिल था और ये 106वां अमेंडमेंट था। इसमें क्या हुआ है कि महिलाओं को लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा में 33% सीटें जो हैं महिलाओं के लिए आरक्षण की जाएंगी। 91वां संविधान संशोधन 2003 जो आया था उससे मंत्रिपरिषद का आकार जो है उसको तय किया गया था और 15% ही मंत्री बन सकते हैं जितने भी मेंबर होंगे उसका। दिल्ली में यहाँ पर जो है 10% ही सिर्फ मंत्री बन सकते हैं जितने भी विधायक चुने जाते हैं। 52वां संविधान संशोधन 1985 में आया और इसके तहत 10वीं अनुसूची जोड़ी गई थी जो कि दल बदल कानून से संबंधित है। 101वां संविधान संशोधन जो था उसको यहाँ पर जो है जीएसटी के लिए लाया गया था। जीएसटी को जो है 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया था और ये 101वां एक्ट बना था और यहाँ पर ये 122वां बिल था। जो जीएसटी है यहाँ पर विजय केलकर कमीशन इसके गठन के लिए बनाया गया था और जीएसटी को अपनाने वाला पहला राज्य असम बना था। इसके अलावा जो आर्टिकल 279 है यहाँ पर जीएसटी दर को निर्धारित करने के लिए जीएसटी काउंसिल बनाया गया है और ये आर्टिकल 279 में दिया गया है। जीएसटी काउंसिल का हेड कौन होता है? तो ये हमारा वित्त मंत्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित क्रांति जो शब्द है इसको यहाँ पर किसने दिया हुआ है? तो हरित क्रांति जो वर्ड है इसको दिया है विलियम गार्ड ने। भारत में हरित क्रांति के जनक जो हैं वो हैं MS Swaminathan और पूरे विश्व में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन बोरलॉग हैं। यहाँ पर इकोलॉजी शब्द जो है ये किसने दिया है? तो इसको दिया है हैकल ने, इकोलॉजी शब्द दिया है। और इकोसिस्टम जो शब्द है इसको दिया है टेंसले ने, ये एग्जाम में बहुत पूछता है। लिंडेमान का जो है एक नियम है, ऊर्जा का 10% प्रवाह लिंडेमान के द्वारा दिया गया है। और केंद्रक की खोज किसने की थी? तो केंद्रक की खोज जो है रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। कोशिका की खोज किसने किया है? तो मृत कोशिका की खोज जो है रॉबर्ट हुक ने किया था, जबकि जीवित कोशिका की खोज एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने किया था। और कोशिका सिद्धांत जो है इसको दिया था स्लाइडर और स्वान ने। नेक्स्ट है यहाँ पर सैम अल्टमैन जो हैं ये हैं ओपन एआई के को फाउंडर और इन्होंने क्या बनाया है? चैट जीपीटी बनाया है। चैट जीपीटी को काउंटर करने के लिए गूगल ने बार्ड एआई चैटबॉट लॉन्च किया था, ये भी पॉइंट आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन था, जैविक वर्गीकरण की द्विनाम नामावली यहाँ पर किसने शुरू किया था? तो इसको शुरू किया था लीनियस ने। द्विनाम पद्धति जो है लीनियस के द्वारा दी गई है। ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम की खोज विलियम हार्वे ने किया है। ब्लड ग्रुप की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की है। जो सर्वदाता जो होता है ब्लड ग्रुप वो हमारा हो जाएगा O-।
सर्वग्राही ब्लड ग्रुप हमारा होगा AB+। RH factor को किसने दिया था? तो ये दिया था विनर के द्वारा RH factor दिया गया है। और पंचगत वर्गीकरण किसने दिया था? 5 किंगडम क्लासिफिकेशन किसके द्वारा दिया गया है? तो ये दिया गया है विटिकर के द्वारा। इन्होंने बताया कि जिसमें बिना केंद्रक यानी कि प्रोकैरियोटिक जो होते हैं वो हो जाएंगे मोनेरा, केंद्रक सहित इन्होंने बताया वो होंगे यूकैरियोटिक्स, जिसमें एक कोशिका होगी वो हमारा हो जाएगा प्रोटिस्टा, और बहु कोशिका वाले हो जाएंगे जिसमें कि सेलवाल होगी वो हो जाएंगे पादप और कवक, और जिसमें सेलवाल नहीं होगी वो हमारा हो जाएगा एनिमल्स। पादप की जो कोशिका होती है वो बनी होती है सेल्यूलोज की। यहाँ पर सेल्यूलोज की जो है इनकी पादप की सेलवाल जो है बनी हुई है, और कवक की जो सेलवाल है वो बनी होती है काइटिन की। ये भी पॉइंट ध्यान रखें। नेक्स्ट है सत्येंद्रनाथ टैगोर ने 1864 में इन्होंने पहले भारतीय बने थे। इन्होंने सबसे पहली बार सिविल सर्विस में ये सेलेक्ट हुए थे 1864 में सत्येंद्रनाथ टैगोर। भारत के पहले लोकसभा स्पीकर कौन है? जीवी मावलंकर हैं पहले भारतीय लोकसभा के स्पीकर। विनोबा भावे कौन थे? तो विनोबा भावे जो हैं पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही थे। विनोबा भावे ने ही भूदान आंदोलन शुरू किया था। विनोबा भावे को ही पहला रैमन मैग्सेसे अवार्ड जो मिला है वो भारतीय हैं ये। स्वामी दयानंद सरस्वती का यहाँ पर बचपन का नाम यहाँ पर मूल शंकर था, और इनकी एक फेमस बुक है सत्यार्थ प्रकाश, स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा लिखी गई है। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। वेदों की ओर लौटो नारा जो है स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर भारतीय संविधान के भाग दिए गए हैं तो इनको एक बार देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट, भारतीय संविधान में आर्टिकल कितने हैं? 395 हैं। भाग कितने हैं? 22 हैं। पहला जो भाग है वो हमारा आर्टिकल 1 से 4 तक हो जाएगा, जिसमें क्या दिया गया है? 28 राज्य और 8 यूनियन टेरिटरीज के नाम जो हैं वो दिए गए हैं। दूसरा जो यहाँ पर भाग है वो संबंधित है सिटीजनशिप से, यानी कि नागरिकता से संबंधित है, और इसमें आर्टिकल 5 से 11 तक है। तीसरा भाग जो है फंडामेंटल राइट से है, और इसमें आर्टिकल 12 से 35 तक हमारे मूल अधिकार दिए गए हैं। जो हमारा भाग 4 है वो संबंधित है DPSP से, यानी कि directive principles of state policy, यानी कि राज्य के नीति निदेशक तत्व, आर्टिकल 36 से 51 तक दिया गया है। और भाग 4A fundamental duties से संबंधित है, यानी कि मूल कर्तव्य से, और ये आर्टिकल 51A में दिया गया है।
भाग 5 जो है संघ से संबंधित है यानी कि यूनियन, और ये आर्टिकल 52 से 151 तक दिया गया है। भाग 6 राज्यों से संबंधित है और इसमें आर्टिकल 152 से 237 तक दिया गया है, प्रावधान किए गए हैं। जो भाग 7 है इसको अब जो है समाप्त कर दिया गया है। भाग 9 पंचायतों से संबंधित है और इसके लिए 73वां संविधान संशोधन किया गया था। और यहाँ पर भाग जो 14 है ये संबंधित है सिविल सर्विसेज से और इसमें आर्टिकल 308 से 323 तक इसके आर्टिकल हैं। भाग 15 निर्वाचन आयोग से संबंधित है, इलेक्शन से, और ये आर्टिकल 324 से 329A तक दिया गया है। जो हमारा 17वां भाग है ये राजभाषा से संबंधित है और भाग 18 जो है इमरजेंसी से संबंधित है, जबकि भाग 20 संविधान संशोधन से संबंधित है और संविधान संशोधन जो है आर्टिकल 368 में दिया गया है। नेक्स्ट है मूल संविधान में 8वीं अनुसूची में जो है भाषाएं दी गई हैं और मूल संविधान में 14 भाषाएं थीं। 21वें संविधान संशोधन 1967 से सिंधी भाषा को जोड़ा गया था और ये हमारी 15वीं भाषा बनी थी। 71वें संविधान संशोधन 1992 से 3 भाषाएं जोड़ी गई, नमक, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी यहाँ पर जोड़ी गई। और 92वें संविधान संशोधन 2003 के द्वारा बोडो, डोंगरी, संथाली और मैथिली जोड़ी गई। नेक्स्ट है साहित्य अकादमी अवार्ड जो है कितनी भाषाओं में दिया जाता है? तो जो हमारा साहित्य अकादमी अवार्ड है ये 24 भाषाओं में दिया जाता है। 22 भाषाएं तो हमारे 8वीं अनुसूची में जो संविधान में शामिल है वो हो गई। इसके अलावा राजस्थानी और इंग्लिश भाषा में साहित्य अकादमी अवार्ड दिया जाता है। 2023 के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड जो है हिंदी भाषा में संजीव को दिया गया है मुझे पहचानो उपन्यास के लिए। इसके अलावा इंग्लिश भाषा में जो है नीलम को दिया गया है रेक्यूम इन रागा जानकी के लिए, इनका उपन्यास है। इसके अलावा आप सभी को बता दें कि इस चैनल पर अभी हाल ही में एक वीडियो अपलोड की गई जिसमें हमने हिंदी भाषा के जितने भी साहित्य अकादमी अवार्ड यहाँ पर जो है 1955 से लेकर 2023 तक जिसको भी मिला है उसको हमने कवर किया है, तो आप लोग उसको भी देख लें क्योंकि यूपी पुलिस कांस्टेबल में वहाँ से आपको एक क्वेश्चन 100% मिलने वाला है। नेक्स्ट है कथक। कथक से यहाँ पर कुछ जो इम्पोर्टेंट वाद्य यंत्र दिए हैं जिनसे संबंधित कलाकार हैं। कथक से संबंधित थे पंडित बिरजू महाराज, यहाँ पर लच्छू महाराज भी इससे संबंधित हैं और शंभू महाराज कथक के हैं। सितारा देवी, यहाँ पर शोभना नारायण जो हैं ये भी कथक से संबंधित हैं, इनको पद्मश्री भी दिया जा चुका है। कुचिपुड़ी नृत्य जो कि आंध्र प्रदेश का है, इससे संबंधित हैं यामिनी कृष्णमूर्ति, राधा रेड्डी और शोभा नायडू। भरतनाट्यम तमिलनाडु का क्लासिकल डांस है और इससे संबंधित हैं रुक्मणी देवी, यामिनी कृष्णमूर्ति, विजयंती माला, मृणालिनी साराभाई, और मालविका है यहाँ पर। पद्मा सुब्रमण्यम भी भरतनाट्यम से संबंधित हैं। मणिपुरी जो कि क्लासिकल डांस है मणिपुर का, इससे संबंधित हैं झवेरी बहन, तो ये आप ध्यान रखें। नेक्स्ट है पहला ओलंपिक जो है एथेंस 1896 में हुआ था। 32वां ओलंपिक जो है टोक्यो जापान में हुआ था। और 33वां ओलंपिक 2024 में पेरिस फ्रांस में आयोजित किया जाएगा। और इसके बाद 34वां जो ओलंपिक है लॉस एंजल्स यूएसए में 2028 में आयोजित किया जाएगा, जिसमें 2020 क्रिकेट जो है इसको भी शामिल किया गया है। इसके अलावा 5 खेल और भी हैं, उनको यहाँ पर शामिल किया गया है। यहाँ पर पहला एशियन गेम्स 1951 में भारत में आयोजित किए गए थे। और जो यहाँ पर 9th Asian games हैं 1982 में दूसरी बार भारत में आयोजित किए गए थे। और हाल ही में 19वां जो एशियन गेम्स हैं चीन में आयोजित किए गए हैं। और इसके अलावा 4th para Asian games भी चीन में आयोजित किए गए हांगझाऊ में। पहली बार कॉमनवेल्थ गेम जो हैं 1930 में हैमिल्टन कनाडा में आयोजित किए गए थे। 2022 में कॉमनवेल्थ गेम्स बर्मिंघम में आयोजित किए गए थे इंग्लैंड में। और 2026 में कॉमनवेल्थ गेम्स ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किए जाएंगे। नेक्स्ट है 4th Asian games जो अभी हुए थे, इसमें शुभंकर जो था फेई फ्री पक्षी था और यहाँ पर पहला स्थान चीन को मिला था। भारत की रैंक जो थी वो थी 5। भारत ने 111 मेडल टोटल जीते और यहाँ पर भारत ने 29 गोल्ड, 31 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मेडल जीते थे। जो प्लासी का युद्ध है 23 जून 1957 को हुआ था। अंग्रेजों की तरफ से यहाँ पर क्लाइव लड़ा था और मीर जाफर ने यहाँ पर गद्दारी कर दी थी। 1764 में बक्सर का युद्ध हुआ था और यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी का हेड जो था वो मुनरो था और यहाँ पर विजय भी अंग्रेज़ों की हुई थी। इसके बाद जो है इलाहाबाद की संधि होती है। नेक्स्ट है क्लाइव जो है बंगाल के रॉबर्ट क्लाइव जो है बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था और बंगाल के पहले गवर्नर जनरल हेस्टिंग था, वारेन हेस्टिंग। और भारत के पहले गवर्नर जनरल अगर पूछेगा तो ये हो जाएंगे विलियम बेंटिक और भारत के पहले वाइसराय कैनिंग है। नेक्स्ट है यहाँ पर हम देख लेते हैं प्लासी का जो युद्ध है ये हुआ था अंग्रेजों की तरफ से क्लाइव लड़ा था और यहाँ पर जो है बंगाल की तरफ से सिराजुद्दौला लड़ा था। इसमें जो है क्लाइव की विजय होती है। और जो बक्सर का युद्ध 1764 में हुआ है इसमें अंग्रेजों की तरफ से मुनरो लड़ रहा था और यहाँ पर बंगाल की यहाँ पर संयुक्त सेनाएं जो हैं अवध बंगाल की लड़ रही थीं, जिसमें यहाँ पर मीर कासिम बंगाल का था और शुजाउद्दौला अवध से और शाह आलम जो कि मुगल एम्परर था, इन तीनों की सेनाएं एक साथ लड़ रही थीं। और यहाँ पर बक्सर के युद्ध में मुनरो की विजय होती है और ये इन तीनों की जो संयुक्त सेना होती है इसकी हार हो जाती है। उसके बाद इलाहाबाद की संधि होती है। नेक्स्ट है वेलेजली ने यहाँ पर जो है सहायक संधि की शुरुआत की थी। तो सहायक संधि किसने दिया था? तो इसने दिया था वेलेजली ने। और 1798 में हैदराबाद पहली रियासत बना था जिसने सहायक संधि को स्वीकार किया था। कॉर्नवालिस जो है पुलिस का जनक कहा माना जाता है और इसने सिविल सर्विस का भी जनक इसी को कहते हैं। भारत में स्थायी बंदोबस्त लाने वाला कॉर्नवालिस है और कब लाया था? 1793 में। नेक्स्ट यहाँ पर है कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं। कपिल देव की बुक है यहाँ पर। कपिल देव भारत के क्रिकेटर हैं, पूर्व क्रिकेटर हैं और 1983 में जो भारत ने क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता था उसके ये कप्तान भी थे कपिल देव। इनकी बुक है स्ट्रेट फ्रॉम the heart, इनकी ऑटोबायोग्राफी है। सानिया मिर्ज़ा की यहाँ पर फेमस बुक है ace against odds, ace against odds. PT Usha की बुक है गोल्डन गर्ल और पीटी उषा जो हैं भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला हेड बनी हैं। मिल्खा सिंह की फेमस बुक है the race of my life. Yuvraj Singh की बुक है the test of my life. Mary Kom की बुक है अनब्रेकेबल। ये सब एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछी गई हैं। Playing it my way Sachin Tendulkar की बुक है और 800 मुथैया मुरलीधरन की बुक है, क्योंकि मुथैया मुरलीधरन ने टेस्ट क्रिकेट में 800 विकेट लिए थे और श्रीलंका के प्लेयर हैं और इनकी बुक का नाम भी 800 ही है। बिलीव बुक सुरेश रैना की है जो कि उत्तर प्रदेश के क्रिकेटर हैं। A century is not enough Sourav Ganguly की बुक है और नो स्पिन शेनवान की बुक है। शेनवान ऑस्ट्रेलिया के पूर्व यहाँ पर स्पिन गेंदबाज थे। नेक्स्ट है भाग 17 किससे संबंधित है? तो भाग 17 जो है संघ की राजभाषा से संबंधित है और इसमें जो आर्टिकल हैं 343 से 351 तक दिए गए हैं जो कि भाषा से संबंधित हैं। आर्टिकल 343 में बताया गया है कि संघ की एक राजभाषा होगी और आर्टिकल 344 में यहाँ पर आयोग का गठन के बारे में दिया गया है। आर्टिकल 350A में मातृभाषा के प्रावधान हैं और आर्टिकल 351 में हिंदी के विकास के लिए यहाँ पर प्रावधान किए गए हैं। आर्टिकल 350B में भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकार के प्रावधान किए गए हैं। नेक्स्ट है आर्टिकल 280 वित्त आयोग से संबंधित है।
और पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष केसी नियोगी थे और 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष नंद किशोर सिंह थे। और हाल ही में जो है 16वां वित्त आयोग जो है बनाया गया है और इसके अध्यक्ष अरविंद पनगड़िया को बनाया गया है। और जो 16वां वित्त आयोग है इसका कार्यकाल 2026 से शुरू होगा। जो 15वां वित्त आयोग है इसका जो कार्यकाल था 2020 से 2025 तक इसका कार्यकाल था। और अभी जो है 16वां वित्त आयोग राष्ट्रपति जी के द्वारा गठित किया गया है। नेक्स्ट है आर्टिकल 315 में यूपीएससी के बारे में प्रावधान है और यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की स्थापना ली आयोग की सिफारिश पर की गई थी। नेक्स्ट है निर्वाचन आयोग आर्टिकल 324 में दिया गया है। निर्वाचन आयोग की स्थापना जो है 25 जनवरी 1950 को की गई थी और इसी दिन वोटर्स डे भी 25 जनवरी को मनाया जाता है। और भारत के पहले निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो हैं सुकुमार सेन थे और पहली महिला निर्वाचन आयुक्त जो है मुख्य निर्वाचन आयुक्त रमा देवी थीं और वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो हैं राजीव कुमार हैं। इसके अलावा सी विजिल ऐप जो है निर्वाचन आयोग से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गोवा से यहाँ पर एक क्वेश्चन है, तो गोवा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी देखते हैं। गोवा जो है पहले पुर्तगाल के अधीन था और यहाँ पर गोवा को राजधानी नीनो डी कुन्हा ने बनाया था। गोवा को जब भारत आज़ाद हो गया था उसके बाद भी इन पुर्तगालियों का इस पर अधिकार रहा और 1961 में ऑपरेशन विजय चलाया गया यहाँ पर। उसके बाद गोवा को एक स्टेट बनाया गया, भारत ने मिला लिया गया। 30 मई 1987 को गोवा को स्टेट का दर्जा दिया गया था। गोवा में विधानसभा की 40 सीटें हैं और क्षेत्रफल के अगर आधार पर देखें तो गोवा जो है भारत का सबसे छोटा राज्य है। वर्तमान में गोवा के सीएम जो है मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं। गोवा में प्रमुख फेस्टिवल मनाए जाते हैं सिग्मो, साओ जुआओ और यहाँ पर जुआरी नदी, मांडवी नदी है, जुआरी नदी पर मुर्म गोवा पोर्ट जो है यहाँ पर इसको बनाया गया है। और घोड़े मैदानी नृत्य, खेदनी, देखनी, ढोला डांस और पुगड़ी डांस जो है गोवा में मनाया जाता है। जम्मू कश्मीर में रऊफ डांस मनाया जाता है। रऊफ डांस जो है ये जम्मू कश्मीर का है। महाराष्ट्र में यहाँ पर प्रमुख नृत्य हैं तमाशा और लावनी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त को जो है भारत का नेपोलियन कहा जाता है और इन्हीं के सम्मान में, समुद्र के सम्मान में जो है इनके सांस्कृतिक जो कवि हैं हरिसेन, इन्होंने प्रयाग प्रशस्ति लिखा था और ये प्रयाग में स्थित है। प्रयाग प्रशस्ति जो शिला स्तंभ लेख है ये हमारा प्रयाग में स्थित है। कृष्णदेवराय विजयनगर साम्राज्य से संबंधित हैं और विजयनगर साम्राज्य की इस संस्थापक जो हैं हरिहर और बुक्का हैं। और विजयनगर की राजधानी जो थी हम्पी थी, जो कि वर्तमान में कर्नाटक में है। और विजयनगर के बाद यहाँ पर तुलु वंश जो है ये भी विजयनगर से ही संबंधित है। कृष्णदेवराज के दरबार में अष्ट दिग्गज थे। कृष्णदेवराय की फेमस बुक है अमुक्त माल्यदा और इन्होंने इसको तेलुगु भाषा में लिखा है। सूर्यवर्मन सेकंड जो कि खामेर वंश से संबंधित है, इसने कंबोडिया में अंकोर वाट मंदिर का निर्माण करवाया था और हाल ही में जो है अंकोर वाट मंदिर को दुनिया का 8वां अजूबा घोषित किया गया है। सो I hope आप लोग को ये समझ में आया होगा। इसका पीडीएफ जो है आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, आप लोग उसको भी ज्वाइन कर लें। अगली बार जो है जो khaki series 3 आई है, उसका जो एपिसोड आया है उसको भी हम लोग कवर करने वाले हैं, तो आप लोग चैनल से ज़रूर जुड़ें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। धन्यवाद, जय हिंद।